शिरलंका खिलाफ तीन टीटवजी मैचों के सिरीज के पहले मैच में टीम इंडिया ने शिरलंका को एक बार फिर देर कर दिया है तोज जीद कर शिरलंका ही कप्तान ने भारत को पहले बल्लेबाजी करने का नियुता दिया था बारत ने बीस ओवर में तीन विकट खोकर 180 रन बनाए और बाद में अपनी शांदार गेंद बाजी के दम पर शिरलंका को मातर 87 रनों पर ही धेर कर दिया आईए आपको बताते हैं कि बारत को ये शांदार जीत दिलाने वारे हीरो कौन थे कप्तान रोही शर्मा के जल्द आउट होने के बाद ओपनर के अल राहूल ने मातर 48 गेंदों पर 61 रनों की शांदार पारी खेल कर बारत को वो शुरुआत दिलाई जिसकी टीम इडिया को जुरूरत थी हीरो नमबर दो विकेट कीपर बल्लेबाज एमेस धूनी आईएर के आउट होने के बाद चौते नमबर पर बल्लेबाजी करने उत्रे एमेस धूनी ने मातर 22 गेंदों पर 49 रन बनाए इतना ही नहीं उन्होंने इस पारी के दुरान 4 चौके भी लगाए और पारी की अंतिम गेंद पर दोनी ने एक जोरदार छक्का लगाकर पारी कांत किया जिसके लिए वो जाने जाते हैं हीरो नमबर 3 मनीश पांडे अंतिम ओबरों में एमेस धूनी के साथ मिलकर मनीश पांडे ने भी टेजी से रन बठो रही और मातर 18 गेंदो पर 32 रन जड़ दिये जिसमें उन्होंने दो चौके और दो शानदार छक्के भी लगाए हीरो नमबर 4 युजवेंदर चाहल शिरलंका ने टॉस जीत कर पहले गेंदबाजी इसलिए की थी क्योंकि सर्दी के मोसम में ओस की वज़े से उन्हें बाद में गेंदबाजी ना करनी पड़े लेकिन बारत के स्पिन गेंदबाज ने ओस पढ़ने के बावजूद शिरलंका को धेर कर दिया चाहल ने चार ओवर में 23 रन देकर शिरलंका के मिडल ओर्डर को धवस्त किया और टीम इडिया को 93 रनों से जीत दिला दी इस खबर में फिलाल इतना ही क्रिकट के ऐसे और अपडेट्स के लिए हमारे चैनल को फ्री में सब्सक्राइब कीजिए